भारत बर्स में स्वामी बिबेकननजी की जैनती हर साल बारा जन्वरी को रास्ट्र युबा दिवस के रूप में मनाया जाता है। बास्तप में स्वामी बिबेकननजी आधुनिक मानब के आदर्स प्रतिनी थी है। स्वामी बिबेकनन जी 12 जन्वरी 1863 को कोलकता में जन्ग्रहन किये थे। स्वामी बिबेकनन जी बहुत कम उम्र में सारे विश्व में बहुत प्रभापसाली आध्यात्मिक गुरू बन गये थे। सन 1893 में अमेरिका के सिकागो में हुए विश्वधार्मिक समिलन में उन्हने जब भारत और हिंदुत्व का प्रतिनी दित्व किया तो उनकी विचारों से पूरी दुनिया उनकी ओर आकर्सित हो गई थी। बिश्वधार्म समिलन में जब स्वामी बिबेकनन जी अपना भासन अमेरिका के भाहियों और बहनों से संबोधन से शुरू किया तो पूरे दो मिनिट तक आठ इंस्टिचूट अफ शिकागो तालियों की आवाद से गुंसता रहा। उस दिन से भारत और भारतिय संस्कृति को दुनिया भर में पहचान मिल गई। सिख्या के साथ ही भारतिय सास्त्रिय संगित का भी ज्यान रखते थे और वे एक अच्छे खिलारी भी थे। उनके दिये हुए बिचार और कार्य आज के समय में हर युबाओं के लिए प्रेरणादाई है। वे हमेशा उनकी अनमोल और प्रेरणादायक विचारों से युबाओं को प्रोश्चाहिद करते थे। इसी कारण से हर साल स्वामी बिबेकानन जी की जैंती के दिन राश्च्य युबादिवस के तोर पर मनाया जाता है। स्वामी बिबेकानन जी की दर्शन, आदर्स और काम करने की हर तरीका भारतिय युबाओं के लिए प्रेरणा का एक बहुत बड़ा स्रोत माना जाता है। इसलिए स्वामी बिबेकानन जी की जैनती को राश्य युबादिवस के तोर पर हर साल बहुत धूमदाम से मनाया जाता है। उन्होंनी समाज की सेबा कार्य के लिए रामकृष्ण मिसन की स्थापना भी की। अभी हम राश्य युबादिबस पर स्वामी बिबेकनन जी की दिये हुए प्रेणादायक और अन्नौल बिचार सुनेंगे। जितना बड़ा संखर सोगा, जीत उतनी ही सांदार होगी। लगातार अच्छे बिचार सोचने रहना ही बुरे बिचारों को दबाने का एक मात्र तरीका यही है। कुछ मत पूछो, बदले में कुछ मत मांगो, जो देना है वो दो, वो तुम तक वाफपस आएगा, पर उसके बारे में अभी मत सोचो। एक नायक बनो और सदेप, खुद से कहो, मुझे कोई डर नहीं है, जेसा में सोच सकता हूँ, वेसा जीबन में भी जी सकता हूँ। आप सभी को राश्य युबादिबस की बहुत-बहुत सुप कामना है। अगर आपको यह भीडियो पसंद आए, तो इसको लाइक किजिए, स्यार किजिए और सब्सक्राइब का नामत बुलिए। फिर मिलते ही अगले भीडियो पर।